नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड से जो आई हुई वैकेंसी है, जिसमें आपका ASI STENO है, क्लर्क की वैकेंसी है और लेखा के वैकेंसी है। तो इसमें हम लोग डिटेल में बात करेंगे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कौन कौन से सर्टिफिकेट लगेंगे, क्या योग्यता होगी, क्या उम्र होगा, फीस कितनी है, syllabus कितना है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल ऑन करना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये नोटिफिकेशन कल शाम तक आ गया था, ठीक है, आप लोग इसको देख लिए होंगे। अगर नहीं देखा है तो आप अभी आप देख सकते हैं। इसका पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे, आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएगा इसका पीडीएफ। वहां से आप जाके पूरा डिटेल में नोटिफिकेशन पढ़िएगा। इसमें वैसे जो भी बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे, कौन सा फॉन्ट यूज होगा हिंदी के लिए और कौन कौन अप्लाई कर सकता है, वो लेवल के इक्विवेलेंट क्या क्या है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। अगर आप कहेंगे तो syllabus और ओ लेवल के इक्विवेलेंट पर अलग से हम वीडियो बना देंगे। तो देखिए यहाँ पे है उत्तर प्रदेश पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, ठीक है, गोपनीय लिखा है यहाँ पे, पुलिस सहायक उप उपनिरीक्षक लिपिक, ठीक है, एएसआई रैंक है यहाँ पे ये सब, और एवं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा। तो सबके यहाँ पे हम बात करते हैं। पहले तो हम बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे पे बैंड की और कितनी वैकेंसी है इसकी बात कर लेते हैं। ये सभी ऑनलाइन आवेदन आपसे लिए जाएंगे और ये एक तारीख से स्टार्ट होगा। तो आपको पहले ही सूचना दे दी जा रही है ताकि आप लोग अपनी योग्यता के अनुसार सुनिश्चित हो लें कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला जो है पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय समूह का, ठीक है, जिसका आपका ASI STENO है, इसमें आपका स्टेनो जो है यानी कि शॉर्ट हैंड जो है वो आना कंपलसरी है, ठीक है। बाकी में शॉर्ट हैंड की जरूरत नहीं है, टाइपिंग की जरूरत है। लेकिन यहाँ पे पहले नंबर पे देखेंगे तो आप एएसआई उप निरीक्षक में गोपनीय वाले में शॉर्ट हैंड आपको चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो पे बैंड होगा यानी कि जो ग्रेड पे दिया जाएगा सेवन सी पी सी के हिसाब से बात करें तो लेवल सिक्स रहेगा, ठीक है। लेवल सिक्स यानी कि बयालीस सौ ग्रेड पे जो होता है वो रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो आपकी जो सैलरी स्टार्टिंग बनेगी वो पचास हज़ार के आसपास से स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे नेक्स्ट है आपका अधियाचित जो पद है, यहाँ पे देखिए दो सौ पंचानवे वैकेंसी है। तो वैकेंसी जो है वो हमें लगता है कि पर्याप्त है, ठीक है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें से ले सकते हैं। तो दो सौ पंचानवे वैकेंसी है। वहीं आगे हम कलर की बात करें, पुलिस उपनिरीक्षक सहायक उपनिरीक्षक कलर के भी समूह का की वैकेंसी है। और यहाँ पे देखिए जो पे बैंड है यानी कि लेवल फाइव दिया जाएगा, लेवल फाइव जो कि आपका अट्ठाईस सौ ग्रेड पे होगा, ठीक है, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे का होगा। और यहाँ पे जो वैकेंसी है यहाँ पे भी पर्याप्त वैकेंसी है, बहुत ज़्यादा तो नहीं कह सकते लेकिन सफिशियंट है कि छः सौ चौबीस वैकेंसी है, ठीक है। और छः सौ चौबीस वैकेंसी वैकेंसी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, तो आप अप्लाई ज़रूर करिएगा। और अगला क्वेश्चन है कि सॉरी अगला जो पद है यहाँ पे पुलिस सहायक उपलेखा निरीक्षक लेखा के लिए है, ठीक है। इसका जो लेवल है वो भी लेवल फाइव दिया गया है। आगे हम लोग इसमें यहाँ पे बात करते हैं। देखिए यहाँ पे पदों की संख्या अलग दी गई है, कौन कौन से कैटेगरी के लिए कितने कितने पद आरक्षित किए गए हैं, ठीक है। तो इस सबको आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल आप जिस कैटेगरी में हैं उसी कैटेगरी में डालिएगा। अदर स्टेट से हैं तो आपको जर्नल में डालना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो क्योंकि अभी बहुत सारा कमेंट आएगा कि हम यहाँ से हैं तो हमें कौन सा लाभ मिलेगा, तो देखिए अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आपको जनरल में मिलेगा और आरक्षण का कोई लाभ यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। आरक्षण का लाभ केवल उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट को दिया जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे लिपिक पदों के लिए 20 पदों पर सीधी भर्ती, 32 पदों पर सहायक उपनिरीक्षक, यहाँ पे अलग अलग दिया गया है, ठीक है। और अब हम आगे यहाँ पे बात कर लेते हैं। देखिए सत्रह नंबर पे दिया गया है, सोलह नंबर पे पहले आप देख लीजिए कि लिखित परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित हो सकती है, ठीक है। तो पदों की संख्या जो है वो घट बढ़ सकती है, इसके लिए आयोग के पास निर्णय रखा गया है, ठीक है। आपको बिना बताए भी निरस्त किया जा सकता है। और आगे लिखा है सत्रह नंबर पे, अभ्यर्थी का चयन आवेदित पद के अनुसार कंप्यूटर टंकण एवं आशुलिपिक परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिखित परीक्षा में प्राप्त कुल अंकों के श्रेष्ठता क्रम तथा आरक्षण के प्राविधानों एवं उनके आवेदन पद पर अंकित प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय वरीयता के हिसाब से दिया जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए, ये जितने भी पद हैं आप चाहें तो सभी को वरीयता दे सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो एएसआई को पहले दे सकते हैं या आप पहले कलर को, को दे सकते हैं। तो अगर आपने शॉर्ट हैंड सीख रखा है तो हमारे हिसाब से पहले एएसआई को देना चाहिए, ठीक है। अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है तो, अगर शॉर्ट हैंड आपको नहीं आती है तो आप कलर को पहली वरीयता दीजिएगा, ठीक है। तो आगे यहाँ पे देखिए पंजीकरण की जो इंपॉर्टेंट तिथि है उसको आप लोग देख लीजिए और लास्ट डेट का इंतजार मत करिएगा, सर्वर बिजी हो जाएगा, फिर आप, आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे, कई बार मिस भी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो आरंभ होगा, रजिस्ट्रेशन आरंभ होगा वो आपका एक मई से स्टार्ट हो जाएगा और ये चलेगा आपका इकतीस मई तक। एक महीने का पूरा आपको टाइम मिलेगा, तो आप लोगों को इकतीस मई का इंतजार नहीं करना है। एक मई को जब ही स्टार्ट होगा, दो चार दिन के बाद आपको कर देना है, ठीक है। और अंतिम रूप से इकतीस मई तक आपको सबमिट कर देना है। यहाँ पे आवेदन शुल्क की बात करें तो इसमें आवेदन शुल्क चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है, ठीक है। चार सौ रुपये आवेदन शुल्क लिया जाएगा। यहाँ पे देखिए किसी को छूट नहीं दिया जा रहा आवेदन शुल्क में। आगे अगर कुछ होगा तो मैं बता दूंगा, ठीक है। सबके लिए यहाँ पे लिया, इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है। अर्हताएँ, अब हम अर्हताएँ की बात करते हैं तो अर्हताएँ सारी वही होनी चाहिए, ठीक है। इंडिया का हो, ठीक है, किसी भी स्टेट का हो, उससे कोई फ़र्क नहीं है। अगर अदर स्टेट के हैं तो उनको जनरल में फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। शैक्षिक अर्हता की बात करते हैं हम लोग। शैक्षिक अर्हता देखिए यहाँ पे ग्रेजुएशन होना चाहिए। सबसे पहले तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, चाहे आप फिजिक्स वो सॉरी आप चाहे बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, किसी से भी हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस आप ग्रेजुएट होने चाहिए, ठीक है। अगला है आपका कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की हिंदी टाइपिंग आनी चाहिए, ठीक है। अंग्रेजी टाइपिंग आनी चाहिए, हिंदी सॉरी अंग्रेजी टाइपिंग भी चाहिए। हिंदी टाइपिंग जो है वो 25 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से कीबोर्ड पर यूनिकोड मंगल इंस्क्रिप्ट दिया जाएगा, ठीक है। मंगल इंस्क्रिप्ट पे हिंदी 25 शब्द प्रति मिनट न्यूनतम गति है, ठीक है। और कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट अंग्रेजी, यानी कि दोनों टाइपिंग यहाँ पे कंपलसरी है, ठीक है। टाइपिंग दोनों देना पड़ेगा आपको। आगे है ये गोपनीय के लिए बात कर रहे हैं हम, यानी कि एएसआई स्टेनो के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे न्यूनतम जो है 80 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से आपका जो है आशुलिपिक शुद्ध लेखन लिया जाएगा। उत्तर प्रदेश भर्ती बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपका भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि निलेट सोसाइटी द्वारा, जिसका पहले नाम था डोएक, ठीक है, अब इसका नाम बदलकर निलेट कर दिया गया है। कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त अर्हता धारित करना आवश्यक है। अब ओ लेवल के अलावा क्या क्या होगा इसमें, इस पे हम एक अलग से कंप्लीट वीडियो बना देंगे, अब इसके जस्ट बाद आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास ओ लेवल नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको 21-22 ऑप्शन मिलेंगे, अगर उसमें से आपका कोई भी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो देखिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा भी हो रहा है, फटाफट इसको देखते हैं और आगे देखते हैं। पुलिस सहायक उप निरीक्षक यानी लिपिक के लिए जो कलर के लिए है उसमें भी सेम चीज़ें वही रखा गया है, बस केवल शॉर्ट हैंड यहाँ पे नहीं है, बाकी सारी चीज़ें वही रखा गया है, ठीक है। हिंदी टाइपिंग 25 शब्द, अंग्रेजी टाइपिंग 30 शब्द और ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपके पास ओ लेवल या उसके इक्विवेलेंट कोई भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। इक्विवेलेंट क्या है उसका मैं अलग से वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि इसमें बनाऊंगा तो तेईस जो है वो सब गिनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। वैसे आप पीडीएफ दिया गया है, पीडीएफ में आप पढ़ेंगे तो सब कुछ मिल जाएगा। आगे हम लोग देख देते हैं, यहाँ पे देखिए पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा परीक्षण के लिए यहाँ पे देखिए लेखा शास्त्र से भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय में वाणिज्यिक में स्नातक उपाधि, ठीक है। अगर आपने बीकॉम किया है, ठीक है, वाणिज्यिक किया है, बीकॉम किया है या स्नातक उपाधि या लेखा शास्त्र में परास्नातक डिप्लोमा या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता रखते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। समझ गए ना बात। तो यहाँ पे बाकी ओ लेवल तो वही चलेगा जो था। और यहाँ पे जो देखिए टाइपिंग है वो कम से कम पंद्रह शब्द प्रति मिनट की हिंदी टाइपिंग कंप्यूटर पे आपको आनी चाहिए। तो टाइपिंग यहाँ पे मान नाम मात्र का रखा गया है। अगर आपने बीकॉम किया है तो आप इसके लिए भी एलिजिबल हैं, ठीक है। <clears throat> नहीं तो अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है वो भी लेखा शास्त्र से तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो आप इसको वरीयता में देने की कोई मतलब नहीं है, आप पहले और दूसरे को वरीयता में दे सकते हैं, तीसरे नंबर पे इसको दे सकते हैं चाहे तो, अगर आपके पास इसकी क्वालिफिकेशन है तो, नहीं तो अगर क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपको फिर मिलेगा भी नहीं, कोई कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे पंजीकरण की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों को अपेक्षित अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए, ठीक है। इकतीस मई तक आपके पास, अगर आप इस साल ग्रेजुएशन में है, अगर आपको लगता है कि इकतीस मई तक आपका रिजल्ट आ जाएगा या आपका इकतीस मई के पहले एग्जाम हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए उनकी उसकी अंक तालिका अथवा प्रमाण पत्र उसके पास होने चाहिए। अपेक्षित अर्हता हेतु परीक्षा में सम्मिलित हुए अथवा सम्मिलित होने वाले अपियरिंग अभ्यर्थी पात्र ना होंगे, ठीक है। अगर आप अपियरिंग में हैं तो नहीं होंगे, अगर आपको मई के पहले पहले रिजल्ट नहीं आता है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है।
तो बाद में आप छांट दिए जाएंगे, इससे पहले कि आप सुनिश्चित हो लें। आगे है यहाँ पे ओ लेवल के बारे में मैं आपको अभी परिशिष्ट दो में है उस पर अलग से बताऊंगा। अधिमानी अर्हता दिया गया है ओ लेवल, और ये हो गया आपका विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से, महाविद्यालय में विधि स्नातक है, ठीक है, प्रादेशिक सेना में है, राष्ट्रीय कैडर भी प्रमाण पत्र है। ये सब अधिमानी अर्हता का मतलब है कि पहले इनको वरीयता दी जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर ये सब जिनके पास नहीं है तो उनको बाद में देखा जाएगा, ठीक है, पहले वरीयता इनको दी जाएगी, अधिमानी अर्हता जो है उनको पहले वरीयता दी जाएगी। आयु की बात कर लेते हैं हम, सबसे इंपॉर्टेंट देखिए यहाँ पे आयु जो है वो मिनिमम जो है आपकी 21 साल रखी गई। अगर आप 21 साल से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मैक्सिमम जो है 28 साल रखी गई है, यानी कि 21 से 28 और काउंट किया जाएगा आपका सात एक एक सात, यानी कि एक जुलाई से 21 साल काउंट किया जाएगा। अगर आप 1 जुलाई से 21 साल तक हो जाते हैं 1 जुलाई को, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ है एक सात उन्नीस सौ तिरानवे के से पहले और एक सात दो हज़ार बीस के बाद ना हुआ हो, यानी इन दोनों के बीच में आपका अगर डेट ऑफ बर्थ है तो आप एलिजिबल हैं। बाकी कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पे छूट दिया जाएगा, कैटेगरी वाइज में मैक्सिमम को छूट दिया जाएगा, ना कि मिनिमम को, ठीक है। जैसे आप 28 से ज़्यादा हो रहे हैं तो आपको कैटेगरी में छूट मिलेगा, लेकिन आप कम हैं 21 से तो इसका कैटेगरी का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। नहीं तो उसका भी उस पर भी कमेंट आएगा, क्योंकि आप लोग कई बार कंफ्यूज हो जाते हो। तो यहाँ पे देखिए अनुसूचित जाति को पाँच साल है, अनुसूचित जनजाति को पाँच साल, अन्य पिछड़ा वर्ग को भी पाँच साल और भूतपूर्व सैनिक को तीन साल और राज्य कर्मचारी को पाँच साल मिलेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं। आगे यहाँ पे चरित्र देखिए, चरित्र सत्यापन के आप एलिजिबल होना चाहिए, मतलब आपके रिकॉर्ड में कोई क्रिमिनल का केस वगैरह ना चल रहा हो, मतलब कुल मिला के आपका चरित्र ठीक होना चाहिए, ठीक है। यही है चरित्र का मतलब। वैवाहिक स्थिति का है कि आप अगर शादीशुदा हैं तो एक से अधिक पत्नी जीवित नहीं होनी चाहिए। अगर ये नहीं मतलब जीवित नहीं होनी चाहिए तो मार दो, ऐसा नहीं है। मतलब अगर जिसने पति या पत्नी जीवित होते हुए किसी व्यक्ति से विवाह किया हो या की हो तो नियुक्त के लिए पात्र नहीं होगा, इसका कहने का मतलब ये है, ठीक है। अगर आपके पास एक पत्नी है और आपने दूसरी भी शादी की हुई है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अगला क्वेश्चन है शारीरिक स्वस्थता। तो भैया शारीरिक स्वस्थता एसआई की वैकेंसी है तो शारीरिक रूप से तो फिट ही होना चाहिए आपको, ठीक है, फिट होना पड़ेगा। यहाँ पे यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस लिपिक एवं लेखा गोपनीय सहायक सेवा संवर्ग के नियमावली 2015 के अधीन किया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए भैया ऑनलाइन परीक्षा होगी, यहाँ पे 400 नंबर का परीक्षा होगा और इसके लिए आपके सामान्य हिंदी और कंप्यूटर ज्ञान से क्वेश्चन आएंगे, सामान्य जानकारी और सामयिक यानी कि जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से रहेंगे। वहीं पे संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता से क्वेश्चन होंगे और मानसिक अभिरुचि परीक्षा और बुद्धिलिपि तार्किक, ठीक है। ये सभी के लिए मतलब जितने पद हैं सभी के लिए सिलेबस यही है, ठीक है। अगर आप, आप ASI steno के लिए दे रहे हैं तो आपको मैथ भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एसएससी में मैथ नहीं पूछता, वो अलग बात है। यहाँ पे थोड़ा सा संख्यात्मक मानसिक मतलब अंकगणित के ही क्वेश्चन रहेंगे, कोई बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं रहेंगे। इसका पेपर अगर मुझे मिल जाएगा तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। पिछले साल वाला पेपर शायद मेरे पास कहीं था, अगर मिल जाएगा कंप्यूटर में तो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। आगे यहाँ पे देखिए लिखित परीक्षा में प्रत्येक वर्ष में 35% अंक और कुल 40% अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए भैया प्रत्येक syllabus यहाँ पे दिया गया ना, चारों में, चारों में कम से कम आपको 35% लाना है, तब आपके ऊपर विचार किया जाएगा। और मिनिमम चारों का योग मिला के, ठीक है, मिनिमम 40% होना चाहिए, तभी आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने 40% ला लिया तो आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया ही जाएगा, ठीक है। बाकी वो हायर कट ऑफ बनाया जाएगा उनकी तरफ से, लेकिन ये मिनिमम कह रहे हैं कि अगर इससे कम है तो हम किसी भी दशा में आपके ऊपर विचार नहीं करेंगे। समझ गए ना, कहने का मतलब यही है, ठीक है। और यहाँ पे अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो यहाँ पे देखिए सही उत्तर इंटू उस भाग में निर्धारित अंक बटे प्रश्न, सही प्रश्नों की संख्या, ये पिछली बार वाले एक केस में ये नियम लागू किया गया था, ठीक है। अभिलेखों की परीक्षा ये संवर्ग होगा। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मानदंड यहाँ पे देख लीजिए भैया, अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जातियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, हमें लगता है कि एक सौ तिरसठ में तो लगभग सभी हो जाते होंगे, ठीक है। और अनुसूचित जनजाति, क्योंकि यहाँ पे ये ऑफिशियल है, यहाँ पे एक सत्तर आपको नहीं देना, एक अड़सठ नहीं देना है, ये ऑफिशियल है, एक मतलब ऑफिस में बैठ के काम करने वाला है, ठीक है। और न्यूनतम ऊंचाई जो है एक सौ छप्पन अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। सीना भैया पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना है, मिनिमम सतहत्तर फुला के बयासी करना है, ठीक है। तो पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना है कुल मिला के। और महिला अभ्यर्थियों के लिए जो हाइट मांगी गई है वो 150 सेंटीमीटर मांगी गई है, अनुसूचित जाति के हैं तो 145 मांगी गई है, ठीक है। महिला अभ्यर्थियों का वजन जो है न्यूनतम 40 किलोग्राम है। तो भैया देखिए महिला अभ्यर्थी अगर बहुत पतले दुबले हैं तो अपना वजन बढ़ा लीजिएगा, 40 किलो से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। वैसे तो मोटे सिलेक्शन के बाद वो अपने आप हो जाएंगे, वो अलग बात है। अगला यहाँ पे है अभिलेखों की समीक्षा और शारीरिक मानक परीक्षा संचालन बोर्ड द्वारा गठित एक समिति द्वारा किया जाएगा। जिला मजिस्ट्रेट द्वारा नामित डिप्टी कलेक्टर अध्यक्ष होंगे, जनपद के पुलिस अधीक्षक द्वारा नामित पुलिस अधीक्षक सदस्य होंगे, ठीक है। ये तो उनकी कमेटी का बात है, वो अपने आप करेंगे। यहाँ पे देखिए कंप्यूटर टंकण एवं आशुलिपिक परीक्षा की हम बात करते हैं, तो यहाँ पे देखिए हरकारी प्रकृति की होगी, ठीक है। जो शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा और जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें नंबर नहीं मिलेगा आपको, वो केवल क्वालिफाइंग यानी कि पास करना है, ठीक है, पास करने के लिए ही होगा वो। कंप्यूटर टंकण की आहारकारी गति विज्ञप्ति में यथा उल्लिखित अभ्यर्थी द्वारा आवेदित पद के अनुसार होगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि अब आप वहाँ पे हिंदी में 25 शब्द मांगा गया, अगर आपने पैंसठ शब्द कर लिया तो आप सबसे पहले सेलेक्ट हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ 25 मांगा गया, आप 30 भी कर लेते हैं, 35 भी कर लेते हैं, तब भी आप 25 के बराबर ही इक्विवेलेंट ही रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुल मिला के पास ही होना है टाइपिंग में और शॉर्ट हैंड में, ठीक है। तो आप कोशिश करिए कि एक्यूरेसी के साथ 25 शब्द प्रति मिनट है तो आप एक्यूरेसी के साथ 30 शब्द प्रति मिनट अपनी तैयारी कर लीजिए। तो टाइपिंग टेस्ट और शॉर्ट हैंड टेस्ट जो है 80 की है, तो 90 और 100 की तैयारी करके जाएंगे तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसका रिटर्न होने जाने दो, हो जाने दो, तो शॉर्ट हैंड के लिए हम अलग से तैयारी करा देंगे, उसके लिए आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा।
ठीक है, अगर आपने रिटर्न निकाल लिया तो शॉर्ट हैंड हंड्रेड परसेंट निकलेगा, बस आपके पास योग्यता होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन ये सब होने चाहिए, ठीक है। आगे यहाँ पे देखिए, लिखित परीक्षा अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा तथा कंप्यूटर परीक्षा आशुलिपि की तिथि और समय, ये सब अलग से आपको दिया जाएगा। उसके लिए हम आपको अपडेट देते रहेंगे, इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस आप फॉर्म डालिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। पहले आपका रिटर्न होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, अगर बराबर अंक प्राप्त करते हैं तो जो ज्येष्ठ होगा, यानी कि जो एज में अधिक होगा, अगर पहले उसको वरीयता दी जाएगी, ठीक है। यही सब होता है, बाकी सभी में यही होता है। चिकित्सा परीक्षा आपको कराया जाएगा, चरित्र सत्यापन आपके सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। आयु सीमा में छूट अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य क्षेत्र श्रेणी के केवल प्रदेश के मूल निवासी ही अनुमन्य होंगे, तो मैंने पहले ही बता दिया था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, और एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे देखिए, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो ऐसे नोटिफिकेशन जो टिप्पणी वगैरह रहती है उसको ज़रूर आप लोग पढ़ा करिए, ठीक है। टिप्पणी में यहाँ पे देखिए, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की अनुसूची दो के अनुसार क्रीमी लेयर के अंतर्गत आने वाले उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों को आरक्षण नहीं का लाभ अनुमन्य नहीं होगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे अन्य पिछड़े वर्ग के लिए जाति प्रमाण पत्र एक अप्रैल 2020, ध्यान से पढ़िएगा, ये चीजें ध्यान से देखिएगा, एक अप्रैल 2020 के बाद का बना होना चाहिए। अगर आपने 19, 18, 17 में बनवाया है तो आप उसको रिन्यू करा लीजिए भैया, अपडेट करा लीजिए, नहीं बनवाया है तो फिर से बनवा लीजिए, अभी आपके पास टाइम है, ठीक है। आज ही एप्लीकेशन दे दीजिए, बन के आ जाएगा एक हफ्ते में, ठीक है, समझ गए ना। और यहाँ पे जो इस उत्तर प्रदेश के निवासी हैं उनका जो सर्टिफिकेट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला नहीं लगेगा भैया, इस बात को ध्यान रखिएगा। जो एसएससी में चलता वो वाला नहीं चलेगा यहाँ पे, यहाँ पे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलेगा, ठीक है। बाद में मत कहिएगा आपने बताया नहीं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, नहीं तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सभी सर्टिफिकेट उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट वाला लगेगा, ठीक है, और भारत सरकार वाला यहाँ पे मान्य नहीं होगा, आगे लिखा भी होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, भारत सरकार के अधीन पदों पर नियुक्त हेतु प्रस्तुत किए जाने वाले प्रमाण पत्र के प्रपत्र पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व अन्य पिछड़े वर्ग के प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। ऑप्शन नंबर तीन देखिए, यहाँ पे तीसरे नंबर का कॉलम देखिए, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। लगभग सभी चीज़ें हमने बता दिया है। अब आपका रहता है कि कौन कौन से इसके इक्विवेलेंट होंगे, नाइलेट के ओ लेवल के इक्विवेलेंट क्या होंगे, तो इसका मैं अलग से वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। अगर कुछ रह गया है तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं जरूर इसका रिप्लाई करूंगा। जैसे ही टाइम मिलेगा मैं तुरंत रिप्लाई करूंगा। और कुछ है इसमें तो मैं देख लेता हूं, ठीक है। बाकी सब बोर्ड का जो है वो नियम बोर्ड के कार्रवाई के हिसाब से होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सौ सौ नंबर के सारे क्वेश्चन आएंगे। syllabus का मैं अलग से, syllabus और आपका इक्विवेलेंट वाला, इसका मैं अलग से एक वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद आपको मिल जाएगा, ठीक है। नहीं तो हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, इसका पीडीएफ भी हम टेलीग्राम पर शेयर कर दे रहे हैं, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, सारी चीज़ें आपने क्लियर कर लिया होगा। अगर कुछ डाउट रह जाता है या कुछ बताने को भूल गया होऊंगा मैं, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। फिलहाल आप कमेंट करिएगा, मैं जरूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।